नमस्कार दोस्तों, आपकी तैयारी काफ़ी बेहतर चल रही होगी और आपके तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए आज के वीडियो में हम लोग करेंगे history का Practice set 8। ये हम लोग का आठवां Practice set होगा। तो चलिए हम अपने पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1 है, किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है? किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है? ऑप्शन ए देखिएगा अमीर खुसरो ने, ऑप्शन बी निजामुद्दीन औलिया ने, ऑप्शन सी फिरोज तुगलक ने और ऑप्शन डी शेख सलीम चिश्ती ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी निजामुद्दीन औलिया ने कहा था किसके लिए? गयासुद्दीन तुगलक के लिए कि दिल्ली अभी दूर है। किसके लिए कहा था? तो हो सकता है आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए, गयासुद्दीन तुगलक के लिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू, टू की तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 2 काफ़ी महत्वपूर्ण है। वेदों, वेदों की ओर शरण लो, वेदों की ओर शरण लो यानी वेदों की ओर लौटो, किसने कहा था? ऑप्शन ए देखिएगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने, ऑप्शन बी स्वामी विवेकानंद ने और ऑप्शन सी बाल गंगाधर तिलक ने और ऑप्शन डी विष्णु शास्त्री ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, और स्वा-, स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा था वेदों की ओर लौटो। क्वेश्चन नंबर 3 देखिएगा काफ़ी महत्वपूर्ण है। भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है, भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। ऑप्शन ए है बाल गंगाधर तिलक को, ऑप्शन बी दयानंद सरस्वती को और ऑप्शन सी राजा राम मोहन राय को और ऑप्शन डी श्रद्धानंद को। तो आपको पता ही होगा कि भारतीय पुनर्जागरण का पिता राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। ये छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं लेकिन ये आपके तैयारी में और चार चांद लगा सकते हैं। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 4, वेदों की ओर, सॉरी, वेदों की संख्या कितनी है? वेदों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, आप बचपन में पढ़े होंगे कि 4 प्रकार के वेद होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 4। लेकिन आपसे पूछ दे तो आपको ये भी याद होना चाहिए कि कौन से 4 वेद हैं। तो ऋग्वेद पहला है, दूसरा सामवेद, तीसरा यजुर्वेद और चौथा अथर्ववेद। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 है दोस्तों, आश्रम की संख्या कितनी है? आश्रम की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, और सॉरी ऑप्शन नंबर 3, यानी आश्रम की संख्या 4 है। और कौन-कौन से आश्रम है? तो ब्रह्मचर्य आश्रम, गृह ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम और संन्यास आश्रम। तो ये हमारे चार प्रकार के आश्रम होते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। देखिएगा छोटा सा क्वेश्चन है, पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी पुराणों की संख्या अट्ठारह है। ये छोटे से छोटे क्वेश्चन है, ज़्यादा इसमें एक्सप्लेन नहीं करना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेवन, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? योग दर्शक के, योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? ऑप्शन ए देखिएगा कपिल मुनि, ऑप्शन बी गौतम ऋषि, ऑप्शन सी पतंजलि और ऑप्शन डी जैमिनी। योग दर्शन आपसे पूछ रहा है, अगर ऑप्शन में बाबा रामदेव दिया रहता तो काफ़ी बच्चे तो बाबा रामदेव ही लगा देते, लेकिन यहाँ पे बाबा रामदेव नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे पतंजलि होंगे। पतंजलि वाला बाबा रामदेव नहीं, ये प्राचीन काल से चलता, प्राचीन काल में प्रचलित था योग दर्शन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट के तरफ। देखिएगा आजीवक संप्रदाय का संस्थापक कौन थे? आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? Option A Upali, option B Anand, option C Makkhali Gosal और ऑप्शन डी महावीर स्वामी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी मक्खल गोसाल के द्वारा क्या किया गया था? तो आजीवक संप्रदाय स्थापित किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मक्खल गोसाल। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस राज्य में स्थित है? दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए देखिएगा असम में, ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन सी राजस्थान में और ऑप्शन डी गुजरात में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी दिलवाड़ा का जैन मंदिर राजस्थान में स्थित है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक बार दिखा देते हैं आपको क्वेश्चन अच्छा से। सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? और ऑप्शन देखिएगा पुरी में, सॉरी ऑप्शन ए कोणार्क में, ऑप्शन डी बी पुरी में, ऑप्शन सी सोमनाथ में और ऑप्शन डी अमरनाथ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो कोणार्क में स्थित है, और भूलेंगे नहीं आप। तो आज के वीडियो में इतना ही, दस क्वेश्चन ही रखते हैं। और ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।